हेलो फ्रेंड्स, फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बात करने वाला हूँ, अगर आपका भी कंप्यूटर में या लैपटॉप में या फिर आपका जो पीसी है, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आता है इस टाइप का नो सिग्नल पावर, तो इसे कैसे सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले आपका जो है, जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने पीसी खोल रखा है, तो आपको डायरेक्टली यहाँ से खोल देना है। और खोलने के बाद आपको यहाँ पे जो भी हार्ड डिस्क का है ये सारे सबको क्लीन कर देना है। तो चलिए मैं बताता हूँ स्टेप बाय स्टेप, जैसे आपको मैं बता रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरे पास ये वाला बिजनेस क्लास जो cpu है मेरे पास, आप कोई सा भी है, डजेंट हैव ए मैटर कि आपके पास कौन सा C P U, C P U है, आप सिर्फ आ, उसका हार्ड डिस्क निकाल लेना है और उसको क्लीन कर देना है। स्टेप बाय स्टेप देखते रहिए, आपको सब क्लीन, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं, आप ब्रश का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो टूथपेस्ट होते हैं, मतलब जो ब्रश करते हैं उससे, जो ब्रश, तो उससे आप क्लीन कर सकते हैं इस तरीके से। और इतना भी ज़ोर से रगड़ना नहीं है कि मतलब कुछ कंपोनेंट्स हिल जाए। और यहाँ पे देख सकते हैं इसी तरीके से रैम भी निकाल लीजिए, रैम को भी आप इसी तरीके से जो भी रैम है उसको निकाल करके क्लीन कर लेना है। और ये जेन्युइन तरीका है जिससे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर इसके बावजूद अगर नहीं होता है तो आपको दिखाना पड़ेगा जो इनके एक्सपर्ट होते हैं, जो आपके पास नियर बाई जो भी होते हैं रिपेयर करने वाले, क्योंकि आपका फिर मदरबोर्ड में प्रॉब्लम हो सकता है। तो इस तरीके से आपको रैम को साफ़ करना है और इसको मतलब साफ़ करने के बाद, और टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं, मिक्स भी हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं, आप एक साथ में दोनों को रख सकते हैं। तो आप कोई सा भी इधर का रैम उधर भी रख सकते हैं। और इस सारे के सारे जो पोर्ट होते हैं लगाने वाले, इन सभी को क्लीन कर लेना है। तो आप देख सकते हैं मैंने इस तरीके से मैंने इस पर ब्रश का इस्तेमाल किया है। इस तरीके से आप क्लीन कर सकते हैं, बहुत ही आसान है और इसी तरीके से कर सकते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें जो डस्ट होता है काफ़ी ज़्यादा मात्रा में इसमें लगा होता है, तो इसी वजह से आपका जो cpu में जो पावर सप्लाई है वो नहीं हो पाता है ढंग से। तो आप इसका इस्तेमाल करके इसी तरीके से साफ़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं आ, मैं ऊपर से जब वो मार रहा हूँ, जो हवा मारने वाला होता है, और ध्यान रखिएगा हीट, वो हीट नहीं होना चाहिए, आप पंखा के आगे आप ले जाके लगा सकते हैं। उसके बाद ध्यान रखिएगा रैम लगाते हुए कि आप उल्टा ना लगा दें, कई बार कई लोगों को पता नहीं होता है। बेसिकली मेरे को भी वन टाइम में एक बार पता नहीं चला था, मैंने उल्टा लगा दिया था तो रैम ही फूक गया था मेरा। तो आप अच्छे से देख ले, जब अच्छे से इंसर्ट कर ले इसके अंदर, जब फिक्स हो जाए तो आप ऑटोमेटिकली आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि फिक्स हो चुका है। और देख लीजिएगा कट कहाँ से लगा हुआ है और कैसे फिक्स करना है। तो आप देख सकते हैं ऐसे करके उसके बाद प्रेस कर देना यूँ करके। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे ये भी ऑप्शंस दिख रहा है, आपको इसको इधर से प्रेस कर देना है। तो आप देख सकते हैं ये वाला लग चुका है। अब मैं दूसरे कंपोनेंट में लगवाऊँगा, लगाऊंगा आई मीन। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे उसमें उस वाले में लगाया चाहता तो उसमें दो रैम और लग सकता था, लेकिन मैं इस वाले पे लगा रहा हूँ। इसमें चार स्लॉट दिया गया है, मेरा लगाने का ऑप्शन दिया गया है। और यहाँ पे बैटरी का ऑप्शन दिखता है, तो आप चाहे तो बैटरी को भी निकाल करके आप इसे साफ़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको दिखेगा। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ से रैम को फिक्स कर दिया है। अब यहाँ पे हार्ड डिस्क की बारी आती है, तो आप ध्यान रखिएगा जो जहाँ से निकाले थे आपको वहीं से इंसर्ट कर लेना है, क्योंकि जो जिनको पता नहीं होता उनके लिए दिक्कत होता है। तो आप इस तरीके से मैंने इसको पहले अटैच कर लेता हूँ। अटैच करने के बाद आपको बताता हूँ आपको कैसे आगे क्या करना है प्रोसेस। और आपका कैसा भी हो, cpu अलग-अलग तरीके से होता है। आप देख सकते हैं मेरा बिजनेस क्लास है तो चिपटा हुआ है, ये ऐसा है। बस इसको ऐसे इस तरीके से यहाँ से आप फिक्स कर सकते हैं अगर आपका इस टाइप का है तो। उसके बाद इधर से लॉक लग जाता है। उसके बाद यहाँ पे आते हैं इसकी बारी, तो केबल, साटा केबल वगैरह जो भी होते हैं आप यहाँ से इंसर्ट कर दीजिए। तो देख सकते हैं मैंने साथ साथ क्लीन करके मैं लगाता जा रहा हूँ। तो ये मैं यहाँ पे इंसर्ट कर दे रहा हूँ। इंसर्ट करने के बाद अब ये हमारा इंसर्ट हो चुका है। अब हम चेक करेंगे कि हमारा ये पावर सेविंग मोड का जो प्रॉब्लम है सॉल्व होता है या नहीं होता है। तो ये मेरा ये है सीडी ड्राइव जो आप देख सकते हैं जिसमें हम सीडी लगाते हैं वगैरह, तो वो आप यहाँ से इंसर्ट कर सकते हैं। तो जैसे कि मैं इसे भी क्लीन, टोटली क्लीन कर दिया मैंने। और ये है मेरा पी फोर आपको देखने को मिलता है, ये भी इसी के अंदर लगेगा वायर। और ये नहीं भी लगाएंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि अगर आप यूज़ करते हैं तो लगा सकते हैं सी, सी डी का जो प्लेयर होता है। उसके बाद आप इस तरीके से अपना बॉक्स, बॉक्स लगा लेता हूँ मैं। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ आगे का भी प्रोसेस। वीडियो स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। फिर आप कमेंट करेंगे कि ये ट्रिक और ये मेथड वर्क नहीं कर रहा है। तो आप इसको, मैं सबसे पहले इसको फिक्स कर लेता हूँ। और यहाँ पे ये चीज़ होता है, इसको उठा करके आप इसको लॉक कर सकते हैं। तो मैं इसे लॉक कर देता हूँ सबसे पहले। आप देख सकते हैं यहाँ से ये उठाना पड़ता है, यहाँ पे ऐसे दबा करके लॉक करना पड़ता है। तो देख सकते हैं हमारा ये लॉक हो चुका है। आप देख सकते हैं बाहर भी नहीं निकल रहा है। तो इसी तरीके से अगर उठाना हो तो यहाँ से ये वाला पकड़ के उठा सकते हैं। उसके बाद आती है पीछे बैक साइड में, जो कि आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे वायर वगैरह फिट करना होता है, तो आप यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ। ये सब भी क्लीन करके रख ले। देख सकते हैं मैं पंखे के आगे रख रखा हूँ, डस्ट वगैरह उड़ रहा होगा, आपको दिख रहा होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने वायर और जो पावर केबल होता है वो मैंने लगाया यहाँ पे। उसके बाद आपको यहाँ पे जो ऑप्शंस मिलता है, थोड़ा सा और क्लीन कर देता हूँ, हवा मार देता हूँ। तो पंखे के आगे आप लेके आ सकते हैं, पंखा लेके आ सकते हैं अगर हाँ हैंड वाला पंखा है तो, और या फिर आप पंखे के आगे आप ये सब कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मेरा डस्ट वगैरह उड़ रहा है। उसके बाद आप यहाँ पे कीबोर्ड माउस का वायर भी क्लीन करके, मैं क्लीन करके लगा देता हूँ। यहाँ पे ये हो गया आ, मेरा स्पीकर भी लगा दिया मैंने, ये भी लगा दिया। अब यहाँ पे लगा देता हूँ। आप चाहें तो इसके ऊपर मैं और भी वीडियो बना चुका हूँ जो कि आप एक साथ में चार चार डिस्प्ले को एक सीपीयू से कनेक्ट करके आप यूज़ कर सकते हैं। क्लाइंट थिंग जिसे बोलते हैं, आप यूज़ कर सकते हैं। अलेस्टर एक सॉफ्टवेयर आता है, उसके थ्रू आप चार से पाँच मतलब monitor को कनेक्ट कर सकते हैं। उसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, आप देख लीजिएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे ये लगा देता हूँ। बस यहाँ पे आपको फिट कर देना है इसको। और आप देख लीजिएगा एलईडी के वहाँ पे भी आप क्लीन कर दीजिएगा क्योंकि वहाँ से भी प्रॉब्लम आ सकता है, या एलसीडी जो भी आप वहाँ से लगा सकते हैं। तो यहाँ से लगा दिया। अब हम चेक करेंगे कि हमारा ये वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो यहाँ से अब कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहेगा। यहाँ से मैंने जो भी था इसमें कंपोनेंट वो मैंने जो वायर वगैरह होता है जो भी मैंने फ़िट कर दिया है। अब मैं आपको बताऊंगा कि इसको ऑन करके दिखाता हूँ क्या ये वर्क करता है नहीं करता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ऐसा कुछ दिखा रहा है और ये थोड़ा सा ढंग से लगा नहीं है तो इसको सही से फिर से निकाल के मैं लगाऊंगा। अब इसको थोड़ा सा अटैच करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक बार फिर से मैं इसको क्लीन करके लगाऊंगा। और अगर आपका ये नहीं लगता है तो आप दूसरा वायर भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो सबको निकाल करके मैं यहाँ पे, ये मेरा वाईफाई केबल है और यहाँ से ये सब कुछ निकाल करके आप दोबारा से इंसर्ट कर सकते हैं। तो एक बार फिर से मैं इसको निकालता हूँ और इसमें चेक करूँगा कि इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है। और यहाँ पे अब हम देखेंगे कुछ तार वार तो मिसिंग नहीं है। तो यहाँ पे ये वाला अगर लूज़ हो रहा है, आपके सामने मैंने आपको निकाला और ये वर्क नहीं कर रहा है, तो इसको हम दोबारा से इंसर्ट करेंगे, निकाल के दोबारा से लगाएंगे। तो अब हम देखेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आपको दिख जाएगा। दोबारा से आपको ये इंसर्ट करना है निकाल के, और ध्यान रखिएगा कोई भी गलत नहीं लगाइएगा वरना आपका प्रॉब्लम आ सकता है। जो वायर जहाँ से निकालते हैं आप पढ़ पढ़ के निकालिएगा कि इस पर कौन सा नंबर पी फोर है या फिर ए फोर, जो भी आपका इसमें साइज़ भी लिखा होता है, तो आप यहाँ से देख करके इंसर्ट कर सकते हैं। तो सिंपली मैं यहाँ पे इसे इस जगह पे इंसर्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख देख सकते हैं कि यहाँ पे थोड़ा सा मैं भी कंफ्यूज हो रहा हूँ, और यहाँ से आप देख के, और क्योंकि सिमिलर लगता है तो हमें कंफ्यूजन हो जाता है कि ये कौन सा है, लेकिन इसीलिए आपको सबका ध्यान रखते हुए आपको इंसर्ट करना है। तो इसको मैं अब इसमें इंसर्ट करूँगा।
ये लॉक कर देता हूँ, यहाँ से लॉक हो जाता है, ऐसे करके दबाएंगे तो आपका ये लॉक हो जाएगा। लॉक होने के बाद ये यहाँ से ये हो चुका है। उसके बाद एक और ये भी ऑप्शन मिलता है, इसे भी पी फोर आप देख सकते हैं वायर है, ये भी लगा दिया मैंने। अब हम चेक करेंगे कि हमारा ये वर्क करता है या नहीं करता है। क्लीन करके दोबारा चेक कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा वायर गलत नहीं लगाना है। उसके बाद हम दोबारा इंसर्ट करेंगे सारे वायर, और इस बार उम्मीद करता हूँ कि हमारा ये जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगा। पहले तो पावर सेविंग मोड आ रहा था, मतलब ऐसा कुछ उसमें लिखा हुआ आ रहा था नो सिग्नल, और यहाँ पे अब जैसे लगाऊंगा आप देखिएगा अब ये वर्क कर जाएगा। तो थोड़ा सा मैं आपके सामने इंसर्ट कर लेता हूँ, ये भी कीबोर्ड माउस साथ में ये मेरा आ चुका है। अब यहाँ पे सारे monitor मैंने दो तीन monitor कनेक्ट कर रखा है, इसीलिए मेरे इतने वायर हो रहे हैं। यहाँ से आप ये वाईफाई का पोर्ट है इसे भी लगा लेता हूँ, और ये है मेरा दूसरा वायर। तो सारे के सारे अब मेरा ये कनेक्ट हो गया है, क्योंकि जाहिर सी बात है मेरा cpu से ही प्रॉब्लम होता है, तो तीन monitor कनेक्ट कर रखा है, तो आप भी कनेक्ट कर सकते हैं। इसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। तो आप देख सकते हैं ये हमारा अब ये वर्क कर गया। अब हम वेट करते हैं कि यहाँ पे no signal power saving mode का भी ऑप्शन आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो थोड़ा वेट करते हैं, पावर लोड ले रहा है, राउंड राउंड घूम रहा है, आप देख सकते हैं। कैमरा थोड़ा उल्टा हो गया क्योंकि मैं यहाँ से आप देख सकते हैं इसको। और ये थिन क्लाइंट है जो डिस्प्ले monitor मैं यूज़ कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं। इसी तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। अब हमारा ये वर्क कर गया। अब यहाँ पे नो सिग्नल का जो प्रॉब्लम था वो सॉर्ट आउट हो चुका है। तो आई होप कि इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा। अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसे कोई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।